नमस्कार स्वागत है आप सभी कार डिडी नियूस के स्खास पुलेटिन एक्सप्रेस हंडेड में जहां हम आपके लिए लिकर आते हैं राजनीती मनुरंज अंतेश दुनिया खेल और व्यापार जगत की सभी बड़ी खबरों को एक्सप्रेस यानि कि फटाफट अंदाज मे आपके साथ मैं हूँ संधिया शर्मा खबरी शुरू करेंगे फटाफट अंदाज में लेकिन उससे पहले आपको सीधे लिए चलते हैं गाजयाबाद जहां पर केंद्रियों मंत्री राजनाज सिंग चुनावी रैली कर रहे हैं पार्टी ने बीके सिंग्जी को यहां से चुनाव के मैंदान में उतारा मैं आप लोगों के प्रतिया भार्विफ्ट करना चाहता हूं कि बीके सिंग्जी को भी आपने दो दो बार संसद बना कर भारत की संसद में भेजा और मैं कह सकता हूँ बीके सिंग्जी को अपनी जिम्बेदारी का अंगरवा किया भारत सरकार में मंत्री के रूप में भी उन्होंने अपनी बहुती प्रभावी भूमिगा का अंगरवा किया है लेकिन एक पार्टी का दस्तूर है समय समय पर पार्टी फैसले जहां आवश्यक होता है प्रत्याशियों के संबंध में बदलती रहती है यह किसी भी राजनितिक पार्टी में होता है आज कोई प्रत्यासी है यह आवश्यक नहीं है कि वह कल प्रत्यासी रहेगा कल दूसरा भी प्रत्यासी आता है अंदे लोगों को भी औसर प्राप्त होना चाहिए इसलिए इस बार भारती जंता पार्टी की अलक्सन कमेटी ने फैस्ला किया ज़ाजी अबास तंसरीयं दर्वासंद शेतर से किसी को चुनाओ मैदान में उतारा जाना चाहिए तो स्थ्री अतुल गर्ग को ही चुनाओ के मैदान में उतारा जाना चाहिए बैनों भायों आप लोग जो अच्छी तरह अतुलगर्द से परचित होंगे जानते होंगे प्रकर मेधा के धनी है अतुलगर्द के अंदर अदबुत कालपनिक शमता है कुछ कर गुजरने की उनके अंदर तरपन है और लंबे समयते इनकी ही नहीं बलकि इनके परिवार की अधिप्रिस्ट भूंग देखिए इनके पिता भी भी यहां से महापौर रह चुके है और रहों ने बहुत ही मांदारी पुर्बक अपनी भूमिका महापौर के रूप में यहां पर निभाई थी इसलिए मैं मांता हूँ कि अतुल गर्ग जी को विरासत में भी बहुत कुछ प्राप्त हुआ है राजमीत का गुण और वह कनभई यह नेता है इसलिए भारती जन्ता पार्टी ने उन्हें चुनाव के मैदान में उतारा अब हम लोग चुनाव सारे देश में लड़ रहे हैं हमारा संकल्प है कि भारत एक विक्सित भारत बनना चाहिए ऐसे भारत का हम नर्मान करना चाहते हैं जो भारत पुरे विश्व का नित्रत कर सके ऐसे भारत के नर्मान का संकल्प लेकर हम सब अपने कदम आगे बढ़ा रहे हैं तो अभी आप सुन रहते हैं गाजियाबाद से किंद्रिय मंत्री राजनाद सिंग को जो की चुनावी रैली को संबोधित कर रहते हैं और वहां से प्रत्याशी अतुल गर्ग के चुनाव को ले करके मद्दाताओं को बात कर रहे थे और इसके लावाब आपको सीधे लिए चलते हैं शाम शाबाद जहां पर उतर प्रदेश के मुक्य मत्री योगी आदितिनाद संबोधित कर रहते हैं आपकी कावर यात्रा नहीं निकलने के से ती बारों के प्रद्रेश निकल नहीं है ना केवल कावर यात्रा निकल नहीं है बलकि अवेट जाने प्रभुराम के फट्प्य मंदिर का निर्माण का मार्ट भी पत्ष्ट करती है मैं पूशना काता हूँ जो जातिवाद के नाम पार राकलापने का कारकर्रे में पूशना चाता हूँ क्या ये समाजवादी पार्टी कांग्रेस या भोजन समाजवादी पार्टी के लोग क्या ये अयोट जामे प्रवुराम का मंदिर बना पाते क्या ये बना पाते क्या ये गरीबों को राशन की सुवदा का लाप देखाते क्या ये गरीबों को रुशनी केस्ट का कनेक्शन दे पाते क्या ये सुरक्षा का माहून दे पाते बेटी और व्याकरे को सुरत्सा देने का कारे भारतिय जत्पा पार्टी की सरकार ने किया था आफ़ते अफ़ते पूर्सीक्री से जनांअ कौने जनका है 2017 से पहले एक पुरे छित्प्र में ज्याधा तर छित्प्र में सुरेस्प होने के पार ठानों में भी ताले लग जाते थे सामाने नाख्रिकों की क्यास के दिरेयों की किसी से छुपा हुआ नहीं है और इसलिए भाईयों बेनों आज आज आप देख रहे होंगे अब राधीर पहले तो उसमें कि उतनी नप निकाले थी तो आगरा से अभी आप सुन रहे थे उतर प्रदेश के मुकी मंतरी योगी आदितिनात को जो की बता रहे थे कि किस तरह का माहौल यहाँ पर पहले हुआ करता था केवल घरों में नहीं बलकि सुर्यास्त के बाद थानों में भी ताले लग जाया करते थे लेकिन जब से भारती जंता पार्टी की सरकार आई है तो किस तरह से परिवर्तन देखने को मिल रहा है चाहे वो रामलला का मंदिर हो प्रान प्रतिष्टा समारो हो या फिर महलाओं के हित में उनके सुरक्षा का वाता वरंड तयार करने का काम हो और आई अब रुक करते हैं फटाफट अंदास में खबरों को चानने का दिली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल की याचिका पर आज दिली हाई कोट में सुरवाई होगी याचिका में केजरिवाल को प्रवर्तनी देशाले द्वारा गिरफतार के ज़़ाने को चुनाओती दिगी है इससे पहले एडी ने एक ओर्ट में दायर अपने जवाब में बताया कि आपने अर्विंद केजरिवाल के जर्या मनी लॉंडरिंग की है और यह अपराग पिये मेले की धारा सब्तर के तहट आता है साथी एडी की ओर से दैर जवाब में कहा गया कि आम आदमी पार्टी को शराब घोचाले में आए रुपेयों का सबसे ज़ादा लाब मिला इन पैसों में से लगभग 45 करोड रुपे की नगती का उप्योग गोवा विधानसा भचुनावत में किया गया आम आदमी पार्टी के राजे सभासांसर संजय सिंग आज बेल पर रिहा हो सकते हैं उनके पतनी अनिता सिंग ने कहा कि हमने संजय सिंग को अस्पताल में नियमित जांच के लिए भरती कराया था आज भी डिस्टार्च होंगे और उसके बाद तिहार जाएगे आप निता गोपाल राय ने प्रिस कॉंफरेंस कर बिजेपी पर निशाना साधुते हुए कहा कि किंद्रु सरकार ताना शाही तरीके से काम कर रही है गोपाल राय ने साथ अप्रेल को सामुही कुपवास का आफान ठीकिया है किंद्रेग्रेवमसकारितामंत्री अमिच्षाज पश्चिम यूपी में मुझफर नगर के भाचपपर प्रत्याशी के हक में रैली करेंगे इसके बाद वंगुरादाबाद में संगटनात्मग बैठव करेंगे मुही रक्षा मंत्री राजनात सिंग आज़्याबाद में भाचपपर प्रत्याशी अतुल गर्ग के नामंकन में शामल जेपी नड़ा आज इंदोर और उचेन में पार्टी कारी करताओं के साथ चर्चा करेंगे इसके अलावा आज बीचेपी के प्रदेश अध्यक्षा और खजुराहु संसदिया सीव से प्रत्याशी विश्नुदत्य शर्मा पन्ना में नामंकन दाखी करेंगे विश्नुदत्य शर्मा के नामंकन में केंद्री मंत्री इस्मिर्टी रानी और मद्धिप्रदेश की मुक्य मंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी मौजुद रहेंगे जौरान पन्ना के चोत्र साल स्टेडियम में विशाल जन्सभा भी होगी लोगसभा चनाव की नामंकन प्रक्रिया के तहताज राजस्तान के कोटाबुंदी लोगसभा क्षेतर से बिजेपी प्रत्याशी और लोगसभा द्याश्य ओम बिर्ला नामंकन दाख्री करेंगे ओम बिर्ला की नामंकन रैली में राजस्तान के मुख्य मंत्री भजनलाल शर्मा भी मौजूद रहेंगे साथी उप मुख्य मंत्री प्रेंट चन्द बैरवा बुपेंदर यादव लगातार सखंज नाव प्रचार अभ्यान चला रहे हैं डिडी नियूस से बाचित में बुपेंदर यादव ने कहा कि अलवर की जनता के मन में मोधी जीबसे हैं और मोधी की गारेंटी को जन जन तक पहुँचाना हमारा संकल्प है कंग्रेस नीता रहूल गांधी आज केरल के वाइनाट लोगसकवार शेत्र से नामांकन दाखिल करेंगे रामांकन से पहले राहूल और उनकी बैन प्रियंका गांधी ने रोट शो किया और जनता को संबोधित किया केरल के वाइनाट से CPI उमिदवार एनी राजशा ने नमांकर दाखिल किया इससे पहले लिट राज़न अक्षेतर में उन्होंने एक रोट शो भी किया यहां उनका मकाबला कॉंग्रेस पार्टे के मौजुदा सांसद और उमिदवार राहूल गांधी से होगा कॉंग्रेस और वामदलों के बीच लड़ाई दिन पर दिन बढ़ती चा रही है केरल के मुक्यमंत्री पी विजेयर ने राहूल गांधी के वाइनाट से चुनाव लड़ने को लेकर उड़की आलवसना की है यह स्थिति तब है जब पशिम बंगाल में वामदल और कॉंग्रेस एक साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और कॉंग्रेस ने कुछ अनने राच्यों में भी वामदलों के लिए सीते खाली की है कॉंग्रेस पार्टी के राश्ट्री अध्यक्षे मलिकार जुन खड़ गए आज यमना पार उत्तर पूर्वी संसद्यक्षेत्र की घोंडा विधान सभा से कॉंग्रेस का गारंटी काड बांट कर लोग सभा चुनाव अभ्यान की शुरूराद करेंगे इस बारे में दिली अध्यक्षे अर्विंदर सिंग लवली ने बताया कि लोग सभा चुनाव में मतदाताओं के लिए कॉंग्रेस अपना गारंटी काड ज़ारी करेगे जिसे घर-घर पहुचाने की शुरूराद राश्ट्री अध्यक्षे खड़गे करने चा रहे हैं मतिप्रदेश में 26 अप्रेल को हुने वाले मतदान के लिए आज कई कॉंग्रेस प्रत्याशी नामंकन भरेंगे कॉंग्रेस पिछली हार से सबक लेते हुए इस बार नई रण नीती के साथ मैदान में है कॉंग्रेस नीता सचिन पालेट ने कल जोतपूर में किंद्रू सरकार पर निशाना साधा उल्हों ने कहा कि किंद्रू सरकार जो कर रही है उसमें न्याय कम बदले की भावना साधा नजर आ रही है उतरप्रदेश में समाजवादी पार्टी एक बार फिर सियासी भवर में है संभल, मेरट, मुरादबाद और रामपूर के बाद अब बदाईउं में भी पार्टी को लोग सभा चुनाव के लिए प्रत्याशी उतारने में दिख्कत आ रही है समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी शियुपाल यादव ने बदाईउं सीट छोड़ने का एलान किया है और अपने बेटे आदिती यादव को बदाईउं से प्रत्याशी बनाने का प्रस्ताव पार्टी प्रमुक अखिलेश यादव को भेचा है से सियासी घमासान प्रदर्शन में बिजेपी कारी करताओं ने कुर्भा संसक को लाप पता बताया महीं कॉंग्रेस की कॉर्भा से लोगसभा प्रत्याशी जोसना चरंडास महंत का कहना है कि भाजपा की नीती है फूद डालो बदनाव करो वियार में पॉर्णिया लोगसभा सीट इन दिनों होट सीट बनी हुई है वीमा भारती आज अपना नामन कंदा खिल करेंगी उधर कॉंग्रेस नेता पपुयादव भी जुनाव लड़ने पर अड़े हुए कमिलनाडु में ए आए डीमके के तीरुची रापलनी लोगसभा उम्मित्वार पी करुपईया ने श्री सांजल मर्यमन मंदिर में पूजा किया और अपना चुनाव अभिया शुरू किया पुर्वमंत्री विजे भासकर भी करुपईया के समर्थन में प्रचार करने पहुच और कलवे की मद्यप्रदेश उच्चन नियाले के निर्देश के बाद एसाई ने 22 मार्च को भोड़ चाला परिसर में पूरा तात्विक सर्विक्षन शुरू किया था युएन में भारत के इस्ताय प्रतिनी धी रुचिरा कमबोज ने संविक्तर राश्टर में कहा कि भारत में कम होती गरीबी और अंतरराश्टरी अमिले टुर्श करने तृत्व करने में भारत की प्रगती वैश्विक खादी सुरक्षा के प्रति हमारी प्रतिबधिता को उ प्रतिया है उतरप्रदेश के पुलिस भरती परिक्षा पेपर लिग मामले में मासर माइन को स्पेशल टास्क फोर्स ने गिरफतार कर लिया है मासर माइन का नाम राजीर नयन मिश्वरा बताय जा रहा है पेपर लिग मामले के मासर माइंड को STF ने नौईडा से गिरफतार किया है आरोपी के पहले भी पेपर लिग में सनलिप ततार रही है और वह इसी तरह के मामलों में पहले भी जेल जा चुका है चतिसगड के विजापूर के जंकल में हुई मुटबेड में अब तक 13 नक्सलियों के शव बरामद हुए है साथ उस रक्षा कर्मियों ने इनसासलिम जी और 147 जैसे आउटोमेटिक हत्यारों भी को भी बरामद किया है महराश्ट्र के चत्रपती संभाजी नगर में एक दर्दनाख हाथसा सामने आया है संभाजी नगर के चामनी इलाके में इस्तेत एक घर में रात में आग लगे जिसके कारण साथ लोगों की मौत होगी कपड़े की दुकान में लगे आग इतनी भीशन थी कि एक ही परिवार के साथ लोगों की मौत हो गई जानकारी के नुसार मारे गए साथ लोगों में तीन महिलाएं दो बच्चे और दो पुरुष शामिल है फिलाल सभी शवकों चत्रपती संभाजी नगर के सरकारी अस्पताल पहुचाया गया है जहां हाथ से की चांच जारी है और आई अब आपको सीधे लिए चलते हैं राजधान दिल लिए जहां पर मलीकार जुन खड़गे के रैली कर रहे हैं रोट शू कर रहे हैं तो घर घर जाकर इस अभ्यान की शुरुआत मलीकार जुन खड़गे करते हुए नई दिली से इस अभ्यान की शुरुआत तो आप देख रहे हैं कि लोग सभा चुनाफ की तयारी कॉंग्रेस पार्टी की ओर से भी जोड़ शोड़ से की जा रही है और कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष मलीकार जुन खड़के दिली के उत्तर पुर्वी संसद्यक शेत्र पहुँचे और यहां से कॉंग्रेस का गारंटी कार्ट बाट कर लोग सभा चुनाव अभ्यान की शुरुआत कर रहे हैं यह है कॉंग्रेस का गारंटी कार्ट जो घरगर बाटा जा रहा है और इस मौके पर दिली अध्यक्ष अर्विंतर सिंग लगनी थी साथ में मौज़ू कॉंग्रेस पार्टी के कई कार्टा साथ में मौज़ू कॉंग्रेस का गारंटी कार्ट जो घरगर पहुंचाया जाएगा और कॉंग्रेस किस तरह से काम करेगी उसकी जान का ही पीजाएगी तो लोग सब चुनाव को लेकर सियासत गर्माई हुई है हर जगर अपने अपने जीट के दावे कर रहा है जीट के बादे कर रहा है और उसी कड़ी में फार्टी चितापार्टी जहां चुनावी रैली कर रही है तो वही कॉंग्रेस भी घर घर जाकर अपने کیंपेंण चला रही है अब क्यांच चला रही है और उसी की कड़ी में ये कॉंग्रेस के राज़्ट्रिया द्यक्षे मलिकार्जुन खडबें तमाँ कॉंग्रेस के नेता और कारे करता आज डोर-टु-डोर कैंपेंण की शुरू तो अभी आप देख रहे थे राजधानी दिली से ये सिधा प्रसारन जहाँ पर कॉंग्रेस के राज़्ट्रिय अध्यक्ष मलिकार्जुन खड़ गे डोर टू डोर कैम्पेन की शुरुआत करते हुए दिखाई दे रहे थे और कॉंग्रेस पार्टी के गारेंटी कार्ड जो किसी भी तरह की जन्हानी की सुचना नहीं है तमिलाडु में कथित अवैध रित घरनन घोटाला मामले में सुप्रीम कोट ने समन के बावजोद इडी के सामने पेश नहीं होने पर पांच जिला अधिकारियों को फटकार लगाई है अधिकारियों को 25 अपरेल को इडी के सामने पेश होना होगा कोट ने चितावनी दी कि अगर वे पेश नहीं होते हैं तो सक्तकारवाई की जाएगी अपरेल मेने के शुरुआत से ही देश भर में गर्मी का प्रकोप बढ़ने लगा है मौसम विबाग की अनुसार 26 अपरेल के बीच पश्ची मी हिमाले पर बारिश और भरस बारी की संफावना है वितमंत्री निर्मला सितरमने मस्बूर डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी धाची की सराना करते हुए कहा कि इसकी बदोलत भारत आज डिजिटल लेन देन में सबसे आगे है वितमंत्री ने कहा कि भारत में हर महीने 43.3 करो डिजीटल ट्रांसेक्शन बिना किसी शुलक के किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि डिजीटल सार्वजनिक बुनियादी धाची को इस तरह से डिसाइन किया गया है किसमें विक्रेता खरीदार और बुक्तान प्रणाली तीनों शामिल है सरकार ने निर्देश्ट सीमा शुलक के स्टेशनों के जरीए एक जाटन तक काला नमक चावल के निर्याद की दिया नुमती कला नमक चावल और उसकी मात्रा के साटिफिकेशन के लिए अधिक्रेत अस्ताक्षर करता, खरीशी विप्रन और विदेश वियापार लखनों के निदेशक होंगे चावल के इस किसम के निर्याद को छे सिमा शुलक स्टेशनों के माधियम से दी जाए गया नुमती रिसाल भिशन गर्मी पढ़ने से बिजली की मांग के रिकॉर्ड इस सर पर पहुंचने के अनुमानों को देखते हुए सरकार ने ताप पिद्यूत सेयंत्रों को बिजली उत्पादन के लिए अग्रिम योजना बनाने और गर्मी के मौसम में रख रखावकारियों से बचन बिजली मंत्राले का अनुमान है कि इना गर्मियों के दोरान देश में अधिक्तम मांग 260 गिगावाट तक पहुँच सकती है चो पिछले साल सितंबर के रिकॉर्ड 243 गिगावाट से अधिक है बारतिय प्रतिस परदा आयोग ने एक्सिस बैंक लिमिटेड द्वारा मैक्स लाइफ इंशरेंस कम्पनी लिमिटेड के 14 करोड 25 लाख रुपई के एक्विटी शेरों की सदस्ता को दीम बंसूरी एक्सिस बैंक ने इससे पहले 113 रुपई प्रतिशेर पर मैक्स लाइफ इंशरेंस में अत्रिक्त 6 प्रतिशत इसे दारी हासल करने का रखा था प्रस्ता वितियस अंकट से जूज रही एच्चेक कम्पनी वाईजूस करीब 500 कर्मचारियों की कड़े जा रही है छटनी कम्पनी के इस कदम से नविंतम दौर विक्रीकार शिक्षक और कोचिट्यूशन के दर होंगे प्रभावित वाईजूस कम्पनी का कहना है कि कारोबार पुनर गठन के अंतिम दौर के तहत की जा रही है छटनी कम्पनी या छटनी अगले 15 से 20 दिनों में शुरू करेगी इस छटनी से सेल्स शिक्षक और कोचिट्यूशन के इंद्रों से जुड़े करमचारी होंगे प्रभावित पार्ति खादिय सुरक्षय और मानिक प्राधिकरण ने सभी एकॉमर्स खादिय वेबसाइस अंचालकों से कहा है कि वे अपनी वेबसाइट पर बीच जा रहे खादिय उत्पादों का उचित वरगी कर्ण सुरीज शित करें साथ ही प्राधिकरण ने किसी भी पेपदार्थ की विक्री बढ़ाने के लिए हैल्थ ड्रिंक और एनर्जी ड्रिंक जासे शब्दों का दुरूपयोग नहीं करने की भी नसिहत्ती है प्राधिकरण ने इस पश्ट किया है कि हैल्थ ड्रिंक शब्द को FSS Act 2006 या नियमों के तद कहीं भी परिभाशित नहीं किया गया है और इसलिए नियामक ने सभी E-कॉमर्स खादिय व्यवसाय संचालों को से कहा है कि विज गलत वरगी करण को हटाए भारते चीनी मिल संग ने सत्र के अंत में पिछला 25 चौक बहतर रहने की उमीद की वज़े से सरकार से चालू विक्तवर्ष 2023 के सत्र में 10 लाग टन चीनी मिर्याद के अनुमती देने का अग्रह किया है एक अधिकारिक बयान में कहा गया है कि चालू सत्र में मार्च तक चीनी का उत्पादन 302.29 लाग टन तक पहुचाए गया है जो एक साल पहले की समान अबदी में 307.77 लाग टन था HCL Technologies की पूर्ण स्वामित्ववाली अनुशंगी HCL Investment UK ने अमेरिकी कमपनी स्टेट इस्ट्रेट इंटरनेशनल के साथ संगत उद्यम में अपनी समुची 49 प्रतिशत हिस्सेदारी बेचने के लिए समचाथा किया HCL Technologies ने कहा कि संगत उद्यम में अपनी हिस्सेदारी की बिक्री से अनुशंगी को 17.25 करोड डॉलर की राश्वी मिलने का अनुवान है यह सौधा एक अप्राल 2024 को प्रभावी हो गया है देश में बिते वित्वर्ष में 1.85 लाग से अधिक कमपनियों का अगचन हुआ किसी एक वित्वर्ष में गठित होने वाली कमपनियों की यह संख्या सरवाधिक है गरेलू हवाई यातरी आदया 2023-24 में 15.34 करोड रहने का अनुमान विमानों नक्षेत्र के बारे में परामर्ष देने वाले C.A.P.A. इंट्रिया ने चताया अनुमान पशुप्रबंधन और पोशन कमपनी इफिटक ने कहा है कि उसने भारत में टिकाव डेली विवहार के नवनमेशन को बढ़ावा देने के लिए किया एक राष्ट्र व्यापी शोध मंच शुरू खुद्रा निवेशकों की मस्बूत भागिदारी और संसागत निवेशकों की दमदार निवेश की बदौलत बिते वित्वर्ष दोहजार तेस चौबिस के दौरान 76 कमपनियों ने आईपियों के जर्ये बासट हजार करोड रुपे चुटाए विदेश मंत्री डौक्टर रेजेश उंकर ने कहा कि भारत संयुक्तराष्ट सुरक्षा परिशद में स्थाई सीट लेकर रहेगा साथ ही दुनिया का भी अमानना है कि भारत को यह दर्जाम मिलना चाहिए डॉक्टर रैज जेशंकर ने कहा कि आज भारत कई देशों के लिए मॉडल बन गया है भारत सिर्फ काम करने वाला लोक तंत्र नहीं है बलकि दुनिया के लिए प्रेड़ना देने वाला लोक तंत्र भी है ताइवान की राजधानी ताइपे में साथ दशलो साथ तीवर्टा का जबरदस्त भुकंप हुआलीन में कई इमारते गिरी चापान और फिलिपिन्स में सुनामी की चितावनी के पाथ ओकी नामा में विमान सिवा पर रोक पुर्वी ताइवान के तड़ पर आएभुकंप के मदे नज़र ताइवान में रहने वाले सभी भारतिय नागरिकों की सायथा के लिए भारत ताइपे असोसियेशन निचारी की आपात का लिन हेल्प लाइन नंबर सभी नागरिक मदद के लिए मोबाइल नंबर 0905247906 और हीमेल आईडी डॉट इटरेट मेड़ूवी डूवी डॉट इन पर कर सकते हैं संपर्ग इसराइल और हबास के बीच गाजा में युद्निचार इस बीचेक इसराइली हवाई हमले में साथ सायता करम्यों की हुई मौत और और प्रीदान मंत्री अटनी अलबनीज ने फरेंक कॉम की मौत के लिए इसराइली सिर्कार को जवाब दे माना है उन्होंने कहा कि फ्रेंक का ओम गजा में चारिटी के लिस्टे इच्छा से काम कर रहा था इसराइली प्रधान मंत्री बेंजामिन नेतनियाहू ने कहा कि दुर्फाग इसे गजापत्टी में निर्दोश लोगों पर जो खमला हुआ है वो अर्जाने में हुआ है इखादिकारिक बयान में कहा गया कि अमेरिका और चीन के बीच दुवी पक्षिय संबंध हो और आपसी संचार को मस्बूत करने समित कई प्षेत्री और वैश्विक मुदों पर चर्चा करना सरूरी है इस्तांबूल में एक नाइट क्लब में मरमत कारी के दौरान आग लगने की घटना में 29 लोगों की मौथ और कई लोग पूरी तरह से जल गए सरकारी अनादोलू एजेंसी ने बताया कि आग पर काबू पालिया गया है आग के कारणों का पता लगाने के लिए जाच की जा रही है और माना जा रहा है ही गटना के शिकार लोग नवीनी करिंट कारी में शामित थे पाकिस्तान के पूर्व प्रधान मंतरी इमरान खान ने कर सुनवाई के दोरान कहा कि उनकी पतनी बुष्रा बीबी को जहर दिया गया जिन्हें उनके नीची आवास पर किया गया था नज़रपन इम्रान खान ने कहा कि अगर बुश्राखों कोई नुक्सान होता है तो पाकिस्तान से ना प्रमुक्स जनरल असी मुनिट जिम्मिदार होंगे इसलमाबाद उच्छ न्याले के मुखे न्याइदेश अमिर फारुक समेत आठ न्याइदीशों को धमकी भरे पत्रों में संदिक्द सामगरी भरी मिली पुलिस के विशिशग्यों की एक टीम चांच में जुटी है न्याइदीशों को धमकी का या मामला ऐसे समय में सामने आया है जब देश के खुपिया एजेंसियों पर न्याइक का मामलों में दखल देने के आरोप लग रहे हैं न्याइदीशों ने सर्वचे न्याइले के मुखे न्याइदीश अकाजी फैज इसा को पत्र लिख कर की थी इसकी शिकायत पुर्तकाल के प्रधान मंत्री लूइस मोंटेनेग्रो ने आम चुनाव जीतने के बाद शपत ले ली डेमोक्रेटिक अलाइंस अकडबंद ने दस मार्च के चुनाव में मौजुदा सोशलिस्ट पार्टी पर मामूली अंतर से जीत खासल के थी पुर्तकाल के नव निर्वाचित प्रधान मंत्री को पद्भार संभालने का प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने दी पदाई पीम ने कहा इंडियन प्रीमेर लीग में आज विशा का पटना में दिली कापिटल्स का सामना कुलकाता नाइट राइडर्स की टीम से होगा दिली कापिटल्स ने अपने पिछले मुकाबले में चैने सुपर किंग्स की टीम को 20 रन से हराया था इन दोनों टीमों के बीच अब तक 32 बार मुकाबले हुए हैं जिसमें केके आर ने 16 बार तो वहीं दिली कापिटल्स की टीम ने 15 मुकाबले जितने में सफ़दा हासिल की एक मैच का नतीज़ा नहीं निकल सका इंडियन प्रीमेर लिग में मंगलवार को लखनो सुपर जॉइंट्स और रॉयल चैलेंजस बैंगलूरू के बीच के लिगर मुकाबले में लखनो की टीम ने बाजी मारी और उन्होंने आर से वीकॉट थाइस रन से हरा दिया लखनो सुपर जॉइंट्स की ओर से एक वंटंटी कॉक ने क्या सी तो निकोलास पूरान ने 40 रंकी हैं पारी के लिए लखनो की यह पिछले तीन मैचों में दूसरी चीत रही रजसान रॉयल्स और केके आर के भी 17 अप्रेल को होने वाला मुकाबला अब होगा 16 अप्रेल को 17 अप्रेल को मैच में सुरक्षा देने में कोलकाता पुलिस ने जताई थी असमर्थ था श्री लंकाई क्रिकेटर दिनेश चांदी मल को बंगलादेश के खिलाफ दूसरा टेस्ट मैच बीच में ही छोड़ना पड़ा है पारिवारी करणों के चलते चांदी मल टेस्ट मैच की चौथे दिन कोलंबो के लिए रफाना हो गए बेनिस टोक्स आगामी टी-20 विश्वक अप नहीं खेलेंगे उन्होंने आगामी टी-20 विश्वक अप से अपना नाव वापस ले लिया है और इस समंद्ध में उन्होंने इसी भी को सूचना भी दे दी है कि टीम के चेंट के लिए उनके नाम पर विचार ना किया जाए इंग्लाइन मैला क्रिकेट टीम की अहम खिलाडी सारा ग्ले इंफंटे सिरीज के बाकी मुकाबलों से बाहर हो गई हैं सारा अपनी चोट से उबर नहीं पाई है मैला फुटबॉल खिलाडियों के साथ दुर्व्यभार के आरोप में चलते विवा दो में आए AIFF सदा से दिपक शर्मा को खिल भारतिय फुटबॉल संगने की आगले आदेश तक मिलापन मुरकों में खेली चा रही टेनिस की मारकेश ओपन में भारत में सुमेत नागल ने शांदार खेल दिखाते हुए खुद को अंतिम सोला में पहुचा दिया है नागल ने मंगलवार को फ्रांस के कैरंचीन मांटेग को 4-6-6-3-6-2 से शिकस्त दी अमेरिका की जैनियल कॉलिंस चाल्सन ओपन की अगले दोर में पहुचने में काम्याब रही डैनियल कॉलिंस ने स्पेन की पाउला बडुसा को 6-1-6-4 के सीधे सेट में पराचित किया प्रीमियर लिग में न्यूकासल युनाइटेड और एवर्टन के बीच खेला गया मुकाबला एक एक की बराबरी पर हुआ खत्में न्यूकासल की ओर से इसाक ने किया गोल सौधी प्रो लीग में अल नस्र की आभा पराट शुनी की दमाकेदार जीत में चम के खृषिया नो रोनाल्डो लगाई है ट्रिक महीं अल हिलाल के भी जीत का दाचारी अल ओखदूत को तीम शुनी से दी मात लगातार रिकॉर्ड इक्तिस्वी जीत दर्च की करीना कपुर्दबू और प्रिती से इनन के फिल्म क्रू ने पांच दिन में 2.76 करोड रुपए कमाईस के साथे रिलीज के पांच दिनों में क्रू ने डोमेस्टिक बॉक्स ओफिस पर 36.46 करोड का बिसनस किया बारवी फेल अक्टर विक्रांत मैसी का आज जन्मदीन हैं विक्रांत ने 14 साल पहले अपने करियर की शुरुआत टीवी के छोटे पर दे सकी थी से लग दिखला जा 11 की बिनर मनीशा रानी ने हाल ही में बिहार में प्रॉपटी खरी दी है इस बात की च्वान कारी मनीशा ने खुद अपने ब्लॉग के जर्ये फैंस को दी और इसके साथ ही एक्सप्रेस न्यूज में फिलाल इतना ही हमें दीजे जासत नमस्कार